हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम राकेश वर्मा और मेरे यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में जानेंगे भारत में पंचायती राज से जुड़े 21 महत्वपूर्ण तथ्य, 21 IMPORTANT FACTS देखेंगे भारत में पंचायती राज से जुड़े, जो हमारी पीएससी, STATE PSC, SSC, railway और अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। तो चलिए जानते हैं। तो पहला फैक्ट, भारत में स्थानीय स्वशासन का अस्तित्व ऐतिहासिक काल से रहा है। चोल साम्राज्य की स्थानीय स्वशासन व्यवस्था तथा विजयनगर साम्राज्य की अयंगर व्यवस्था इसके प्रमुख उदाहरण हैं। दूसरा फैक्ट है, आधुनिक समय में स्थानीय स्वशासन का प्रयास ब्रिटिश काल में लॉर्ड रिपन द्वारा वर्ष 1982 में किया गया और लॉर्ड रिपन को स्थानीय स्वशासन का जनक कहा जाता है। तीसरा फैक्ट है, 1919 के अधिनियम में स्थानीय स्वशासन को हस्तांतरित विषय के रूप में परिवर्तित किया गया तथा 1935 के अधिनियम में से सुदृढ़ बनाने का प्रयास किया गया। चौथा फैक्ट है, भारत में स्थानीय स्वशासन का उद्देश्य लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था में जनता की भागीदारी को बढ़ाना तथा सत्ता का विकेंद्रीकरण सुनिश्चित करना है। पांचवा फैक्ट है, संविधान के नीति निदेशक तथ्यों के अंतर्गत अनुच्छेद 40 में ग्राम पंचायतों का प्रावधान कर राज्यों के गठन की शक्ति प्रदान की गई है। छठवां फैक्ट है, पहली बार 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को सामुदायिक विकास कार्यक्रम विकास में जनता की सहभागिता सुनिश्चित की गई थी। सातवां फैक्ट है, सामुदायिक कार्यक्रम उन्नीस सौ बावन तथा राष्ट्रीय प्रसार सेवा उन्नीस सौ तिरपन के कार्यों की जांच करने हेतु जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन में भारत सरकार द्वारा एक समिति नियुक्त की गई, जिसके अध्यक्ष बलवंत राय मेहता थे। आठवां फैक्ट है, बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिश पर वर्ष उन्नीस सौ अंठावन में राजस्थान से पंचायती राज व्यवस्था का प्रारंभ हुआ और वर्ष 1977 में अशोक मेहता समिति का गठन किया गया, जिसने त्रिस्तरीय प्रणाली को समाप्त का समाप्त कर, एक आनी है दोस्तों, समाप्त कर द्विस्तरीय प्रणाली का सुझाव दिया था। नौवां फैक्ट है, इस समिति ने 15,000 से 20,000 की जनसंख्या पर मंडल पंचायत के गठन का सुझाव दिया।
दसवां फैक्ट है, ग्रामीण विकास एवं गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम के लिए योजना आयोग ने वर्ष उन्नीस सौ पचासी में जी वी के राव की अध्यक्षता में समिति का गठन किया था। ग्यारहवां फैक्ट है, वर्ष उन्नीस सौ छियासी में तत्कालीन प्रधानमंत्री राजीव गांधी ने पंचायती राज संस्थाओं के संस्थानों के या संस्थान थे उनके पुनरुत्थान या पुनरुद्धार हेतु एल एम सिंघवी की अध्यक्षता में समिति नियुक्त की थी। बारहवां फैक्ट है, एल एम सिंघवी समिति ने स्थानीय संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा प्रदान करने की सिफारिश की। तेरहवां फैक्ट है, वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में पी वी नरसिम्हा राव सरकार द्वारा स्थानीय संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा प्रदान करने का प्रयास किया गया था। चौदहवां फैक्ट है, तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे द्वारा भारत में स्थानीय स्वशासन को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया। पंद्रहवां फैक्ट है, 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे से यह अधिनियम देश में प्रभावी हो गया और अधिनियम बनने के पश्चात सर्वप्रथम आंध्र प्रदेश में पंचायतों का गठन की प्रक्रिया प्रारंभ की। सोलहवां फैक्ट है, तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा अधिनियम में भाग नौ का उपबंध किया गया, जिसका शीर्षक पंचायत रखा गया। सत्रहवां फैक्ट है, भारतीय संविधान में पंचायत के लिए अनुच्छेद 243 से अनुच्छेद 243 शून्य तक कई प्रावधान किए गए तथा उन्हें सुदृढ़ता प्रदान करने के लिए संविधान में ग्यारहवीं अनुसूची को जोड़ा गया है। अठारहवां फैक्ट है, इस अनुसूची में पंचायत से संबंधित 29 विषयों का वर्णन किया गया था। उन्नीसवां फैक्ट है, तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा सभी राज्यों में त्रिस्तरीय पंचायती शासन प्रणाली का प्रावधान किया गया है। बीसवां फैक्ट है, ग्राम स्तर पर ग्राम पंचायत, माध्यमिक या ब्लॉक स्तर पर क्षेत्र पंचायत तथा जिला स्तर पर जिला पंचायत का गठन हुआ था। और अंत में इक्कीसवां फैक्ट है, जम्मू कश्मीर, दिल्ली और अरुणाचल प्रदेश ने इस अधिनियम को नहीं अपनाया है तथा नागालैंड, मेघालय, मिजोरम में जनजातीय परिषद जैसी संस्था होने के कारण यह कानून प्रभावी नहीं हो पाया है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.